दोस्तों, मार्केट से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट यहां पर रिसेंटली निकल कर आ रही है, जो कि आप सभी के लिए जानना, एक इन्वेस्टर के लिए, एक ट्रेडर के लिए जानना बेहद ज़्यादा जरूरी है। अगर आज के दिन आप इंडियन Stock Market की पोजीशंस देखेंगे, जहां सेंसेक्स के अंदर हमें लगभग डेढ़ परसेंट तक की गिरावट देखने को मिल रही है, लगभग 800 पॉइंट तक सेंसेक्स आज के दिन हमें क्रैश होते हुए देखने को मिला। वहीं अगर Nifty 50 की बात करें तो Nifty 50 के अंदर भी डेढ़ परसेंट तक की फॉलिंग देखने को मिल रही है, यानी कि लगभग 250 पॉइंट से Nifty 50 भी आज के दिन हमें क्रैश होते हुए देखने को मिल रहा है। लेकिन यहां पर अगर आप यूरोपियन मार्केट की पोजीशन देखेंगे तो उनका हाल बहुत ज़्यादा बुरा हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, यूरोपियन मार्केट बुरी तरीके से पिटा रहा है और यहां पर आप देख सकते हैं कि लगभग साढ़े तीन से चार परसेंट तक की गिरावट हमें यूरोपियन मार्केट के अंदर देखने को मिल रही है। तो जितनी बड़ी गिरावट यूरोपियन मार्केट ग्लोबल मार्केट में हो रही है, इतनी बड़ी गिरावट अभी इंडियन Stock Market के अंदर नहीं हो रही है। लेकिन यहां पर आपको एक गलती करने से बिल्कुल बचना है कि यहां पर अगर आप मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अभी के टाइम पर एक भी न्यूज़ मार्केट में जो निकल कर आ रही है वो मार्केट को डायरेक्ट इंपैक्ट कर रही है। और आज के दिन तो जो न्यूज़ निकल कर आई है उसके बाद तो आपको मार्केट की आगे धज्जियां उड़ते हुए देखने को मिल सकती है और Nifty 50 के जो लेवल है अगर ऐसा हुआ तो 14,000 को भी ब्रेक कर सकते हैं। ऐसी क्या बड़ी रिपोर्ट यहां पर निकल कर आई है, चलिए चलते हैं उस रिपोर्ट की तरफ। अब आप जो ये फोटो देख रहे हैं, जो कि आपने थंबनेल पर भी देखा हो होगा, ये यूक्रेन के अंदर जो ज़ापोरिज़िया न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसका फोटो आप यहां पर देख रहे हैं, जिसमें आपको टोटल 6 रिएक्टर्स यहां पर देखने को मिल रहे हैं। और रशिया जो बमबारी कर रहा है, जो गोली बारूद चला रहा है, उसमें जो एक रिएक्टर है उसको यहां पर नुकसान पहुंचा है और यहां पर आग लग चुकी है। तो यहां पर यूक्रेन के प्रेसिडेंट जेलेंस्की का स्टेटमेंट जो निकल कर आया है वो बहुत ज़्यादा चौंकाने वाला है कि वर्ल्ड के नौवें सबसे बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट में अगर विस्फोट होता है, यानी कि अगर इन 6 रिएक्टर्स में आग लगती है और अगर यहां पर विस्फोट होता है तो पूरा का पूरा यूरोप, जी हां दोस्तों, पूरा का पूरा यूरोप हमें इसके चपेट में आते हुए देखने को मिल सकता है, यानी कि पूरी तरीके से खत्म होते हुए देखने को मिल सकता है। आप खुद यहां पर ऑफिशियल न्यूज देख सकते हैं। राष्ट्रपति जेलेंस्की ने यह भी कहा है कि रूस की सेना को तुरंत यहां पर रुकना चाहिए, यानी कि जो रिएक्टर्स के ऊपर वो अपनी कंटिन्यूसली गोली बरसा रहे हैं उसे यहां पर रोकना चाहिए। और यूक्रेन में टोटल 15 न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं, अगर न्यूक्लियर धमाका होता है तो ये सबका अंत होगा। और उन्होंने डायरेक्ट यहां पर इंडिकेट किया है कि यूरोप यहां पर खत्म हो जाएगा, यानी कि अब ये लड़ाई सिर्फ रशिया वर्सेस यूक्रेन की नहीं रह गई है, बल्कि यूरोप, यूएसए, यूके, ब्रिटेन भी इसमें शामिल होते हुए हमें देखने को मिल रहे हैं। उन्होंने अपील करते हुए कहा है कि रूसी सेना को रोकने के लिए यूरोप को कोई बड़ा कदम उठाना होगा और उसी को लेकर यहां पर एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि यूरोप की तरफ से अभी रिसेंटली हाई लेवल मीटिंग बुलाई गई है और उस हाई लेवल मीटिंग के अंदर जो रिएक्टर्स के ऊपर रशिया की तरफ से धमाके किए जा रहे हैं उसको लेकर ही यहाँ पर कुछ बड़ा स्टेटमेंट निकल कर आ सकता है। आप देख सकते हैं यूरोप को परमाणु आपदा में मरने नहीं दिया जा सकता। जेलेंस्की ने चेरनोबिल हादसे का जिक्र करते हुए कहा है कि ज़ापोरिजिया में छह रिएक्टर्स हैं और चेरनोबिल में तो एक ने ही तबाही मचाई थी। मैं आपकी जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि चेरनोबिल में जो एक न्यूक्लियर रिएक्टर्स था जिस पर यहां पर धमाका हुआ था और उस धमाके में लगभग पिचासी हजार लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। जी हाँ दोस्तों, माफ करिएगा, लगभग तिरानवे हजार लोगों की यहां पर मौत हुई थी इस धमाके में। तो आप खुद यहां पर सोच सकते हैं कि यूक्रेन के अंदर जो पंद्रह न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं अगर उनमें धमाके होते हैं तो वो ऑल ओवर वर्ल्ड के लिए कितना ज़्यादा मुश्किल पैदा कर सकता है और सबसे मेन यूरोप पे पूरी तरीके से यहाँ पर खतरा मंडरा रहा है। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा कि ये लड़ाई अब सिर्फ रशिया और यूक्रेन की नहीं रह गई है बल्कि और यहाँ पर अग्रेसिव होते हुए देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं यूके ने यहाँ पर यूएनएससी की इमरजेंसी मीटिंग भी यहाँ पर बुला ली है। तो यहाँ पर अब हमें इस वॉर सिचुएशंस में कुछ बड़ा अपडेट देखने को मिल सकता है और वो मार्केट के लिए बिल्कुल भी पॉजिटिव नहीं होगा अगर यहाँ पर कोई नेगेटिव न्यूज़ निकल कर आती है तो। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूरोप का स्टॉक मार्केट तो पूरी तरीके से क्रैश हो चुका है, लेकिन रशिया के स्टॉक मार्केट से एक और बड़ी अपडेट हमें यहां पर आते हुए देखने को मिल रही है। जैसा कि आपको पता है कि रशिया का स्टॉक मार्केट पांच मार्च तक हमें यहां पर बंद होते हुए देखने को मिल रहा था, क्लोज होते हुए देखने को मिल रहा था, लेकिन अब हिस्ट्री में बहुत बड़ा यहां पर डिसीजन लिया है रशिया ने, जहां पर रशिया ने अगेन अपने स्टॉक मार्केट को पांच मार्च से लेकर आठ मार्च तक के लिए, नौ मार्च तक के लिए यहां पर पूरी तरीके से शटडाउन कर दिया है। जी हां दोस्तों, यहां पर जिस प्रकार से you USA की तरफ से रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं, हमें जो स्विफ्ट को लेकर सैंक्शन देखने को मिलेगा मिला था, यानी कि जो इंटरनेशनल पेमेंट्स को लेकर जो सैंक्शंस यहाँ पर रशिया के ऊपर देखने को मिले थे, जिससे रशिया की जो करेंसी थी, जो रूबेल थी, वो पूरी तरीके से क्रैश हो चुकी थी। और उसी के बाद में रशिया ने ये इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया था और अपने स्टॉक मार्केट को, यानी कि मॉस्को के स्टॉक मार्केट को बंद कर दिया था पांच दिनों के लिए। लेकिन अब हमें वो टाइम पीरियड अगेन एक्सटेंड होते हुए देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं the Moscow exchange said on Friday that trading across all markets will be shut down on fifth March, seventh March and eighth March since the Moscow exchange equity trading was a last open a week ago. तो यहाँ पर एक वीक से भी ज़्यादा का समय बीत चुका है और लगभग more than ninety percent of their value before getting suspended. तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा रशियन कंट्रीज़ को भी इसका नुकसान हो रहा है और यहाँ पर लगभग हंड्रेड बिलियन यूएस डॉलर का मार्केट वैल्यू रशिया की क्रैश हो चुकी है। तो यहाँ पर यूक्रेन से ज़्यादा रशिया को इसका नुकसान झेलना पड़ रहा है और रशिया की जो जीडीपी है उस पर बहुत बड़ा हमें नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया ये लड़ाई अब हमें और ज़्यादा अग्रेसिव होते हुए देखने को मिल रही है और इस टाइम पर मार्केट के अंदर एक भी गलत डिसीजन आपकी पूरी कैपिटल को खत्म कर सकता है। वहीं एक और बड़ी अपडेट्स यहां पर रिसेंटली निकल कर आ रही है। जैसा कि आपको पता है कल ही के दिन हमें रशिया और यूक्रेन के बीच में सेकेंड नेगोशिएशंस देखने को मिला था, लेकिन उसमें भी कोई बड़े अपडेट्स यहां पर निकल कर नहीं आए हैं। वॉर अभी भी रुकी नहीं है और यहां पर जेलेंस्की की तरफ से एक बड़ा स्टेटमेंट निकल कर आया है। जी हां दोस्तों, आप देख सकते हैं the third round of talks are planned for early next week, यानी कि नेक्स्ट वीक में हमें अगेन यहां पर थर्ड नेगोशिएशंस देखने को मिल सकता है। और यहां पर जेलेंस्की ने चैलेंज किया है पुतिन को कि वो सामने आए, खुद सामने आए और यहां पर नेगोशिएशन करें। तो यहां पर Zelensky challenge Putin to sit down with him for talks. तो यहां पर जिस प्रकार की न्यूक्लियर धमकी अब देखने को मिल रही है, जिसमें यूरोपियन भी पूरी तरीके से हमें यहां पर घिरते हुए देखने को मिल रहा है। अगर यहां पर रिएक्टर्स पर ज़्यादा नुकसान होता है तो यहां पर पूरे वर्ल्ड के लिए खतरा उठ सकता है। जैसा कि आपको पता है कि यह लड़ाई भले ही थोड़े समय की हो, लेकिन अगर न्यूक्लियर पावर को यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है तो इसका असर हमें सालों साल देखने को मिल सकता है। तो कहीं ना कहीं अब हमें यहाँ पर आने वाले एक से दो ट्रेडिंग सेशंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं इंडियन स्टॉक मार्केट के लिए भी, जो अब सैटरडे संडे मार्केट क्लोज है तो मंडे के दिन यानी कि इस वीकेंड में जो भी न्यूज़ निकल कर आएगी वो मंडे के दिन डायरेक्ट मार्केट को हिट करेगी। और इसी बीच अगर न्यूक्लियर पावर का इस्तेमाल किया जाता है तो मार्केट मंडे के दिन आपको पूरी तरीके से क्रैश होते हुए देखने को मिल सकता है। तो द फर्स्ट थिंग, मार्केट के अंदर आपको ब्लाइंडली इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। ऑलरेडी अगर आप इन्वेस्टमेंट करके बैठे हैं तो यहां पर अभी आपका पोर्टफोलियो जो पूरी तरीके से रेड हो रहा है, यहां पर आपको सिर्फ अपने पोर्टफोलियो में ब्लू चिप स्टॉक्स को ही रखना है। अगर आपने स्मॉल कैप कंपनी को इन्वेस्ट अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रखा है तो आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। मिड कैप कंपनी को आपने ऐड कर रखा है तो प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। सिर्फ आपको यहाँ पर उन्हीं कंपनियों के ऊपर भरोसा जताना है जो फाइनेंशियली स्ट्रांग हो, टेक्निकली स्ट्रांग हो और जिनका फ्यूचर आने वाले पाँच साल दस साल में काफ़ी ज़्यादा ब्राइट हो। तो यहाँ पर उन्हीं कंपनियों के ऊपर आप अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू करते हुए चल सकते हैं, क्योंकि ये जो सिचुएशन है ये अगेन वर्स्ट होते हुए हमें देखने को मिल सकती है। क्योंकि 16 और 17 मार्च को भी जो एफओएमसी की मीटिंग होने वाली है, जिसमें इंटरेस्ट रेट हाइक होने की जो अपडेट्स यहाँ पर निकल कर आई है वो मार्केट के लिए और बड़ी नेगेटिव न्यूज़ हो सकती है। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप ब्लू चिप स्टॉक्स के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। एसआईपी आपको कंटिन्यू रखनी है, लेकिन बल्क इन्वेस्टमेंट सिंगल ट्रांजैक्शन में आपको बिल्कुल भी नहीं करना है।